स्वागत है दोस्तों आपका कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ पे बिहार में एक वैकेंसी निकली है स्किल्ड सपोर्टिंग स्टाफ पोजीशन के लिए और लगभग यहाँ पे 100 सीटें हैं और क्वालिफिकेशन आपका है, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका 12th पास है। तो यहाँ पूरा डिटेल बताएंगे और कितना फीस है, किस तरह से फॉर्म फिलअप होगा और कितना आपको सैलरी मिलेगा, परमानेंट है, कौन सा जॉब है, कितना सैलरी मिलेगा, सब कुछ इस डेट में होगा, कब से फॉर्म फिलअप होगा, सारा कुछ यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आप मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि फिलअप करते समय बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ती है दोस्तों। तो चलिए सबसे शुरू करें। ये जॉब है बिहार के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे doctor Rajendra doctor Rajendra Prasad central agriculture university Pusa Samastipur Bihar के लिए वैकेंसी निकाली गई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो तीन ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस है। डेटेड यहाँ पे है ट्वेंटी एथ मई दो हज़ार उन्नीस, यानी कि अट्ठाईस मई दो हज़ार उन्नीस। Advertisement for recruitment of skilled supporting staff position, यहीं पे आपका है, इसी पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पे देख लीजिए, online applications are invited for recruitment on direct basis for the post of skilled supporting staff against the mentioned category of post by logging into the recruitment portal of, on the university website www.rpcau.ac.in। यहीं पे आपको लॉगिन करना होगा। The online application can be filled from 28 मई 2019 से आपको फिल होगा और 29 जून 2019 तक ये फॉर्म फिलअप आप कर सकते हैं। यानी 28 मई से लेके 29 जून तक आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, general OBC EWS economically weaker section के लिए पाँच सौ रुपये यहाँ फीस है। S C S T P W D के लिए यहाँ पे ढाई सौ रुपये फीस है। इसका एक वैकेंसी पहले निकला था इसी पोस्ट के लिए जीरो वन ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस करके एडवर्टाइजमेंट नंबर, जिसे बाद में कैंसिल कर दिया गया था। तो अगर जो इस एडवर्टाइजमेंट के लिए पहले जो कैंडिडेट्स फिलअप कर चुके होंगे उन्हें दोबारा फिलअप करने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि नीड नॉट अप्लाई अगेन। जो एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो वन दो हज़ार उन्नीस के लिए जो अप्लाई कर चुके थे, जिसे बाद में कैंसिल कर दिया गया था डिपार्टमेंट की तरफ से, तो उसके लिए ये फिर से इस वैकेंसी के लिए उन्हें अप्लाई करने का ज़रूरत नहीं है। अगर वो चाहते हैं कुछ अपडेट करना तो फिर से वो फ्रेश करके सिलेक्शन यहाँ पे आप फिर से फ्रेश करके फिलअप कर सकते हैं दोस्तों। तो ये था ओल्ड कैंडिडेट्स के लिए। न्यू कैंडिडेट्स के लिए वो फिर से आप अप्लाई कर सकते हैं और जितने भी कैंडिडेट्स जो नहीं फिलअप कर पाए थे वो भी नए तरीके से इस बार फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो थ्री ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस करके निकाला गया है दोस्तों।
चलिए, तो मैंने बता दिया है कि ओपनिंग हो रहा है फॉर्म फिलअप के लिए 28 मई से और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन है 29 जून। यहाँ पे देख लीजिए नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, किस डिपार्टमेंट में कितना है। एसटी में एक है, एससी में 16 है, ओबीसी के लिए 27 सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 10 है और अन-, अनरिजर्व के लिए 46 सीट यहाँ पे है। तो टोटल 100 सीट हो गया। क्लासिफिकेशन हो गया ग्रुप सी के लिए। Level as, uh, per seven CPC यानी level one as per seven CPC pay matrix के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगा, यानी कि लगभग वही उन्नीस बीस हज़ार के पास आपको सैलरी मिलेगा। Age limit for direct recruitments यहाँ पे 27 ईयर मांग रहा है और रिजर्वेशन के हिसाब से फिर उसमें आपको छूट मिलेगा एज के लिए, लेकिन यहाँ पे 27 एज नॉर्मल है। Educational and other qualification required, required for direct recruits, यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन में देख लीजिए मैट्रिकुलेशन और equivalent from recognise board, knowledge of cycle driving, physically fit होना है और क्वालिफिकेशन में, क्वालिफाइंग फिजिकल टेस्ट में वॉक फॉर मतलब 30 मिनट में आपको 5 किलोमीटर चलना होगा। Preparation for research plot five into five in one hour, मतलब आप फाइव इंटू फाइव मीटर का एक प्लॉट रिसर्च के लिए प्रिपेयर एक घंटे में कर सकते हो। यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन में दोस्तों यहाँ पे एक सुधार करना है, यहाँ पे मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट बोला, यानी 10th पास मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पे खोज रहा है दोस्तों। प्रोबेशन पहले आपको 2 इयर्स के लिए रखेगा, उसके बाद फिर कंटिन्यू कर देगा दोस्तों। मार्क्स कैसे होगा, तो मार्क्स पे यहाँ पे पहले सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए zero point two five into high school marks plus ten marks for plus two qualification, यानी कि 12 भी अगर होगा उन्हें ज़्यादा फायदा मिलेगा और जो ग्रेजुएशन वाले होंगे plus three marks for each completed year of experience with maximum of 25 marks. Method of यहाँ पे सिलेक्शन होगा, यहाँ एग्जाम भी ले सकता है दोस्त, रिटन टेस्ट भी अगर ज़्यादा सी एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हो जाता है तो यहाँ पे ज़्यादा एग्जाम भी लिया जाएगा। और अर्थमेटिक टेस्ट के लिए 100 क्वेश्चन, जनरल नॉलेज 50, लैंग्वेज के लिए हिंदी के लिए 100 मार्क्स का यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा दोस्तों। तो ये समझ गए कि एग्जाम पैटर्न क्या होगा, क्या किस तरह से मार्क्स आपको होगा, किस तरह से सिलेक्शन होगा। उसके बाद हाउ टू अप्लाई, कैसे अप्लाई करना है, तो सबसे पहले बता दें यहाँ पे online mode of submission of application shall be essential. इसका मतलब ये केवल ऑनलाइन मोड ही इसका फॉर्म फिलअप होगा। <clears throat> और ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जाना होगा W W dot R P C A U dot A C dot in. यहाँ पे जाने के बाद आपको जिस तरह से फॉर्म फिलअप करना होगा उस तरह से फॉर्म आप फिलअप कर दीजिएगा। और यहाँ पे सातवां नंबर में देख लीजिए, applicants are not required to send hard copy of the duly filled online application form. यानी जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर देंगे उसके बाद कुछ भी अपना प्रिंट निकाल के रखेंगे तो जो हार्ड कॉपी निकाल कर रखेंगे उसे कोई भी आपको विभाग के पास भेजने का ज़रूरत नहीं है, स्पीड पोस्ट करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों।
तो ये था पूरा डिटेल जो मैंने आपको बता दिया है, कितना सीट था, किस तरह से फॉर्म फिलअप होगा, कितना एज चाहिए, कितना क्वालिफिकेशन चाहिए, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, फॉर्म फिलअप कैसे होगा, मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में बता दिया है और उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ पे कन्फ्यूज़न नहीं होगा। तो इस हिसाब से आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो कोई भी मैं नया वीडियो या फिर कोई भी जानकारी ऐसा अपलोड करता हूँ अपने चैनल पे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सकेगा अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखे हुए होंगे तो। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।